आप सभी को मेरे YouTube channel TOUCH EXAM में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी अपने इस कोरोना काल में घर में सुरक्षित होंगे और बढ़िया होंगे। देखिए, हम यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची के बारे में। यहाँ पे एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग एक बहुत नोटिस वायरल हो रहा है। क्या ये नोटिस सच है? हम इस वीडियो में प्रूव करेंगे और बताएंगे कि वो नोटिस सच है, आपको उस पर विश्वास करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं और पूरी वीडियो में आप बने रहिए। आप अभी मेरा स्क्रीन को देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप देखिए ये नोटिस बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। बहुत कोई स्टूडेंट को इसमें मतलब दिक्कत हो रहा है कि ये सही में नोटिस मेरा ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। हम इस वीडियो में पूरी तरह से आपको बताने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे इस नोटिस का खासियत क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अति आवश्यक सूचना, अब अति महत्वपूर्ण सूचना, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ। उसके बाद देख, देख सकते हैं यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है 10वीं और 12वीं की वार्षिक परीक्षा पोस्टपोन प्रस्पॉन्ड की जाती है। मतलब कि आपका जो 10वीं और 12वीं की परीक्षा है वो पोस्टपोन्ड की जाती है। इनकी परीक्षाएं जून माह के दूसरे सप्ताह में ली जा सकती है, ठीक है। उसके बाद अन्यथा परीक्षा रद्द भी हो सकती है। क्लियर है। यहाँ पे बोल रहे हैं कि आपका एग्जामिनेशन जो है वो रद्द भी हो सकता है। यदि परीक्षाएं होती तो होगी तो एडमिट कार्ड 2 सप्ताह पहले पुनः जारी किया जाएगा। देखिए यहाँ पे फिर से यहाँ पे देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पे बोल रहा है कि यदि परीक्षाएं होगी तो एडमिट कार्ड 2 सप्ताह पहले पुनः जारी किया जाएगा। देखिए ये नोटिस बहुत कोई बोल रहे होंगे कि ये नोटिस कहाँ से आया, तो ये आप देखिए एक नोटिस है जो बहुत वायरल हो रहा है। अब इसका प्रूफ हम आपको बताएंगे कि ये नोटिस सही है या गलत है, ये नोटिस आपका राइट है या गलत है, हम इस वीडियो में पूरी तरह से आपको बताएंगे। चलिए आप दूसरी आपको नोटिफिकेशन है वहाँ पे आपको लेकर चलते हैं। ये आप स्क्रीन में अभी देख पा रहे होंगे, ये जो न्यूज़ है वो प्रभात खबर की तरफ से कवर किया गया और ये 27 अप्रैल यानी कि ये आज का न्यूज़ है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ, आज सर्वदलीय बैठक कड़े फैसले ले सकती है सरकार, ठीक है। यहाँ पे आज सर्वदलीय बैठक रखा गया है और यहाँ पे कड़ी फैसला ली जाएगी। देखिए आप वीडियो पे बने रहिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम एक एक बात इंपॉर्टेंट बता रहे हैं। बहुत कोई मेरे वीडियो पे कमेंट कर रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं ऐसे वैसे, तो हमको उससे कोई प्रॉफिट नहीं है। सुनिए, हम आपको गुमराह करके हमको कोई तरह का प्रॉफिट गेन नहीं होता है, ठीक है। हम आपको जो ऑथेंटिक रहता है हम वही आपको ऑथेंटिकेट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। बहुत कोई बोलते हैं कि आप न्यूज़ से कवर करते हैं, तो डायरेक्टली कोई ऐसे टीचर नहीं है या फिर स्टूडेंट या फिर कोई नहीं है जो डायरेक्टली JAC से कांटेक्ट कर सकता है। उसके बीच में एक मीडियम होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे मीडिया होते हैं, मीडियम जो कि दूसरे बोर्ड से कनेक्ट करवाते हैं, ठीक है। डायरेक्टली सीबीएसई का रिजल्ट जो एग्जामिनेशन कैंसिल हुआ 10th class का, 12th class का, तो क्या वहाँ पे डायरेक्टली आपको क्या बोला गया कि आप JAC वाले बता दिए कि आपको ऐसा नहीं होता है, ठीक है। वहाँ पे बीच में कोई मीडिया होता है जो बनता है दोनों के बीच को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आती है बोर्ड की तरफ से या ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, फिर आपको बताया जाता है। तो बहुत क्या ऐसे बोल रहे हैं, पर हमको उससे कोई आपत्ति नहीं है, जो सही है मैं उसी को बना रहा हूँ, मैं उसी को बता रहा हूँ, इसमें मेरा कोई गलती नहीं है, ठीक है। मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, आप जैसे उसको लेते हैं वो आप पे डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे सोचते हैं, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे क्या है, हम वही आपको बताना चाह रहे हैं कि ये जो नोटिस है आप भले ही आप अपने टेलीग्राम, यूट्यूब या फिर कहीं भी व्हाट्सएप पे देखे होंगे, ये नोटिस बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, तो मैं सोचा इस पे आपको एक वीडियो बना दूं और आपको सच में बताऊं कि ये नोटिस ओरिजिनल है या नहीं। ठीक है, आप यहाँ पे देखिए, बता रहे राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को सर्वदलीय बैठक बुलाई। ठीक है, यह बैठक शाम साढ़े छः बजे से वर्चुअल माध्यम से होगा। ठीक है, मतलब शाम को साढ़े छः बजे के बाद वर्चुअल माध्यम से होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे साढ़े छः बजे शाम से आपका वर्चुअल बैठक यानी कि ऑनलाइन बैठक रखा गया। ठीक है, तो डायरेक्ट फाइनली थोड़ी है कि आपको पता चल जाएगा। वहाँ पे बहुत सारे मीडिया होते हैं, वहाँ पे वो कॉन्फ्रेंसिंग देते हैं कि आप क्या क्या फैसला लिए, किस किस विषय में फैसला लिए, तभी आपको प्रोवाइड होगा। आप डायरेक्टली बोलेंगे नहीं JAC से हमको बता दो, तो ऐसा कोई मैथड नहीं है। समझिए आप बात को, बीच में कोई जो है मीडिया जरूर काम करते या कोई ना कोई मीडियम जरूर होना चाहिए जो आपको कम्युनिकेट करे। ठीक है, आगे देखिए हम यहाँ पे बात बात करते हैं। इसे लेकर मुख्यमंत्री कार्यालय द्वारा राज्य के सभी सार्वजनिक दलों के अध्यक्षों को सूचना दे दी गई दे दी जा रही है। ठीक है, बैठक में शामिल होने के लिए उन्हें शनिवार की दोपहर तक लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। जो वर्चुअल मीटिंग होगा उसका लिंक वहां पे प्रोवाइड किया जाएगा। 12 बजे के आसपास या आज यानी शनिवार को आपका लिंक जो है 17 अप्रैल को आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जितने भी वहां पे जो बैठक में भाग लेंगे। ठीक है, उसके बाद सूत्रों ने बताया कि सभी दलों के राय के बाद मुख्यमंत्री शनिवार को कड़े फैसले ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए सीएम ने पूर्व में ही JAC द्वारा आयोजित 10वीं व बारहवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा के मुद्दे पर फैसले लेने की बात कही है। आपको बता दें, देखिए ये आज का न्यूज़ है, आप अच्छे से देखिए। यहाँ पे देखिए सैटरडे है 17 अप्रैल 2020 है ना, 2021 सॉरी। यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा, ये देखिए क्या बोले, सीएम ने पूर्व में ही JAC द्वारा आयोजित 10वीं व 12वीं की बोर्ड परीक्षा के मुद्दे पर फैसला लेने की बात कही है। मतलब आपका मीटिंग अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। क्लियर है, आपका मीटिंग अभी तक यहाँ पे पूरी तरह से फाइनल पता चल रहा है कि आपका जो है कोई भी तरह का फैसला नहीं लिया गया है JAC के एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। ठीक है, आप यहाँ पे फाइनली देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बता दें बैठक में दलों द्वारा दिए जाने वाले सुझावों के आधार पर पर निर्णय लेने लिए जाने का संभावना है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको फाइनल क्लियर हो गया होगा कि आज इनका जो है मीटिंग होगा, वो भी ऑनलाइन माध्यम से मीटिंग होगा और यहाँ पे एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग बड़ा फैसला आज आपका शाम को मीटिंग में लिया जाएगा। फिर से समझिए, मतलब इसका मतलब क्या होता है कि ये जो आपका ये जो आपका नोटिस है वो पूरी तरह से फेक है। ये जो नोटिस आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये पूरी तरह से आपका गलत है। आप इस नोटिस पे भरोसा नहीं करिएगा, क्योंकि देखिए मीटिंग अभी तक आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, मीटिंग आपका नहीं हुआ है और फैसला भी नहीं लिया गया। अब आपको चलिए ट्विटर हैंडल पे दिखाते हैं कि सीएम ने क्या आखिर बोले हैं। ये जो अभी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये देखिए इस हेमंत सोरेन का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। ठीक है, यहाँ पे देखिए at the rate Hemant Soren J M M लिखा हुआ है। क्लियर है।
उसके बाद मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखिए क्या बोल रहे हैं, ठीक है, ये कल का ट्वीट है, मैं आपको आज दिखा रहा हूँ। वैसे मैं आज का न्यूज़पेपर भी आपको दिखा चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए, झारखंड राज्य के में कोरोना संक्रमण के रोकथाम पर विचार विमर्श करने हेतु कल शाम, यानी कि आज कल शाम साढ़े छः बजे बजे सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। यह बैठक ऑनलाइन आहूति होगी। मतलब ये जो बैठक है वो ऑफलाइन नहीं होगा, क्योंकि आपको बता दें जो हेमंत सोरेन के मीटिंग अटेंडिंग जो ऑफिसर हैं, बहुत सारे लोग वहाँ भी संक्रमित हो चुके हैं। लगभग चार पांच आदमी जो है ऑफिसर है संक्रमित हो चुके हैं। इसके लिए ये मीटिंग आपका पूरी तरह से ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखा जाएगा। क्लियर है। उसके बाद यहाँ सभी राज्य वासियों से अपील है कि कोरोना के इस विकट विकट संकट के काल में आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, ठीक है। आपको यहाँ ट्विटर हैंडल से भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब आपको दिखाते हैं, यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे भी टाइम देख लीजिए, मैं जो ट्विटर हैंडल पे दिखाया वही है या नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए साढ़े छः बजे है ना, आज शाम साढ़े छः बजे, और ये सत्रह अप्रैल का न्यूज़पेपर है, ठीक है। तो आप देखिए जो सही होता है मैं हरदम कोशिश करता हूँ कि आपको वही बताऊँ, बट बहुत सारे लोगों को गलत लगता है मेरा वीडियो, तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप समझिए बात को, हमको गलत जानकारी देकर आपको गुमराह करने का मेरा कोई पर, मतलब वो नहीं है, ठीक है। आप ऐसा मत समझिए, जो भी न्यूज़ होता है ऑथेंटिक न्यूज़ होता है, प्रूफ के साथ उसको प्रूफ करते हैं, उसके बाद ही आपको प्रोवाइड करते हैं। तो ठीक है, कंक्लूजन यहाँ ये निकला है कि यहाँ पे ये जो आपका जो अभी वायरल हो रहा है ये न्यूज़ पूरी तरह से गलत है, ठीक है। इसके बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा कि आपका कौन-कौन सारे अभी जो है एग्जाम को पोस्टपोन कर दिए गए हैं, जैसे कि आपका प्रैक्टिकल एग्जाम, वोकेशनल एग्जाम, ये सारे को पोस्टपोन कर दिया गया है। तो उस पर हम अभी कुछ देर में एक और वीडियो डालेंगे, आप उसको देख लीजिएगा और आप उसको शेयर कर दीजिएगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल TOUCHEXAM को सब्सक्राइब करें। ऑथेंटिक एंड सही जानकारी के लिए मैं हरदम सही जानकारी आपको देने की कोशिश करता हूं। मैं सभी चीज़ों को पहले प्रूव करता हूं, पूछता हूं, समझता हूं, उसके बाद ही आपको प्रोवाइड करता हूं, क्योंकि आपको गुमराह करके हमको कोई प्रॉफिट नहीं है, ठीक है। तो thanks for watching, have a nice day.